हेलो एवरीबॉडी, मैं doctor Sonal Vataliya, full time gynaecologist in Bliss IVF Surat. आज आपको ओवम पिकअप के बारे में बताएंगे। आपकी जब IVF की treatment चालू होती है तभी ओवरीज को हार्मोनल इंजेक्शन दे के हाइपर स्टिमुलेट किया जाता है। जब भी वो फॉलिकल्स अप्रोप्रिएट साइज़ के हो जाते हैं तभी उसको ट्रिगर इंजेक्शन दिया जाता है और ट्रिगर इंजेक्शन के 34 टू 36 आवर्स के बाद आपकी ओवम पिकअप की प्रोसीजर डिसाइड किया जाता है। अभी ओवम पिकअप क्या होता है कि आपको जो सोनोग्राफी में एवरीडे फॉलिकल्स देखते हैं वो फॉलिकल्स में से ओवम को यानी कि स्त्री बीज को पिक करना मतलब निकालना, ये ओवम पिकअप की प्रोसीजर होती है। इसके लिए सभी पेशेंट्स को बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, जैसे कि आप सोनोग्राफी में देखते हो फॉलिकल्स को तो फिर वो मेरी बॉडी में से निकालोगे कैसे, ये पेनफुल रहेगा क्या, ये सेफ होता है क्या, इसमें मुझे ज़्यादा तकलीफ़ होगी क्या, इसके बाद मुझे कितना रेस्ट करना पड़ेगा। जो वर्किंग वुमेंस होते हैं उसका क्वेश्चन होता है कि मुझे कितना ड्यूटी में से लीव लेना पड़ेगा। तो अभी ये सभी क्वेश्चंस के आंसर्स ढूंढते हैं। तो पहले ये प्रोसीजर के बारे में बताती हूँ। ओवम पिकअप एक अंडर एनेस्थीसिया की जाती प्रोसीजर है। इसमें आपको शॉर्ट जनरल एनेस्थीसिया दिया जाता है, यानी कि आपको 15 टू 20 मिनट्स के लिए पूरा सुलाया जाता है। और इसके बाद आपको जैसे डेली सोनोग्राफी होती थी वैसे ही वजाइनल सोनोग्राफी का प्रोब डाला जाता है और फिर एक स्पेशलाइज्ड नीडल होती है जिससे आ, जिसको फॉलिकल में डालकर मशीन से उसका फ्लूइड एस्पिरेट किया जाता है और तुरंत वो फ्लूइड एम्ब्रियोलॉजी लैब में भेजा जाता है और उसमें से क्यूमुलस यानी कि स्त्री बीज को अलग किया जाता है। ये पूरी प्रोसीजर होती है। ये बहुत शॉर्ट प्रोसीजर है। यूजुअली ट्रेन का ट्रेंड गायनेकोलॉजिस्ट होते हैं वो 15-20 मिनट्स में ये पूरी प्रोसीजर कंप्लीट कर देते हैं। आ, उसके बाद आपके रूम में शिफ्ट किया जाता है। फिर एक डेढ़ घंटे में आपको लिक्विड और वो सब दिया जाता है और यूजुअली उसके बाद आपको कोई तकलीफ़ नहीं है तो आपको डिस्चार्ज किया जाता है। अभी आपके क्वेश्चंस के ऊपर आते हैं, तो ये सेफ़ होता है कि नहीं, ये कितना पेनफुल होता है वो, तो ये टोटली सेफ़ प्रोसीजर है। उसमें यू यूजुअली वजाइना में सिर्फ सिंगल प्रिक लगता है। सिंगल प्रिक से आ, सभी फॉलिकल्स को एस्पिरेट किया जाता है, तो इसमें कोई ज़्यादा ब्लीडिंग नहीं होता है, इसमें ज़्यादा पेन भी नहीं होता है। और आ, दूसरी एक बात कि इसके बाद कितना रेस्ट करना है, तो ये एक डे केयर प्रोसीजर है। यूजुअली जो वर्किंग वुमेंस होती है वो तो हाफ डे की लीव्स लेके आते हैं और फिर आ, अपना जॉब भी अटेंड करते हैं, तो इसमें कोई आराम की ज़रूरत नहीं है। आपकी डाइट भी आप नॉर्मल जो खाते हो वही आ, आपको फॉलो करनी होती है और कोई पेन या ऐसा कुछ भी नहीं रहता है। ये सिंपल शॉर्ट प्रोसीजर है, तो इसके लिए आपको ज़रा भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। Thank you.